रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Ayat नंबर 35 Surah-Al-Anaam. व इन, व मतलब और, इन अगर, और अगर, काना है, काना यकूनु कुन, काना मतलब है, कबूरा भारी, भारी बड़ी बात या भारी बात, कबीर, कबीर भी बड़े को कहते हैं ना, तो कबीरा या सगीरा होता है, तो उसी से क्या है कबूरा यानी भारी और बड़ी। अलैका आप पर, अला प्लस का, अलैका आप पर, ईरादुहुम, ईराद यानी एराज, इग्नोर करना, एराज करना, हुम उनका, इग्नोर करना, एराज करना उनका। और अगर है भारी आप पर एराज करना उनका। फाइन, फा मतलब तो, इन अगर, इस्तिताता आप इस्तितात रखते हैं, ताकत रखते हैं, you are able, then if you are able, ठीक है। तो इसमें क्या है, इस्तिताआ फ़ेल माजी, इसका क्या है इस्तिताआ, फ़ेल मुज़ारे यस्ततीउ और फ़ेल अम्र इस्तती, ठीक है। तो ये क्या है, फ़ेल माजी है। इस्तिताता फ़अल्ता के वज़न पर कि तू इस्तितात रखता है या आप इस्तितात रखते हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात हो रही है, मुखातिब हो रहे हैं, तो इसलिए हम आप कहेंगे। फिर अगर या तो अगर, इस्तिताता आप इस्तितात रखते हैं, ताकत रखते हैं, अन के, तब तगिया आप तलाश करें, इब्तगा से बनाइए, तब तगिया इब्तगा से बनाएं, इब्तगा यब्तगी इब्तगी यानी तलाश करना, सीख, आप तलाश करें। अच्छा, इन की वजह से यहाँ पर देखिए फा इन है, फा इन है तो इन की वजह से इस्तिताता के मायने हम क्या कर रहे हैं, मसदर में कर रहे हैं कि आप अगर आप इस्तितात रखते हैं, ठीक है, उसके मायने हम प्रेजेंट में और मसदर में करते हैं जब इन आ जाता है, तो हम इसको माजी में नहीं लेकर जा रहे कि माजी अगर लेकर जाते तो माजी में क्या होता, तूने इस्तितात रखी, आपने इस्तितात रखी, तो इसलिए हम इनकी वजह से इसके मायने इस तरह कर रहे हैं। फिर अगर आप इस्तितात रखते हैं कि तब तगी, इस्तितात का मतलब होता है ताकत, कुव्वत, ताकत, के तब तगी आप तलाश करें, नफकन एक सुरंग, नफक, नफक कहते हैं सुरंग को, आप तलाश करें एक सुरंग।
फिल अर्दी ज़मीन में, औ या सुल्लमन एक सीढ़ी, सीढ़ी सुल्लमन अरबी में सीढ़ी को कहते हैं, एक सीढ़ी, फिस्समाई आसमान में, फतातियाहुम फा मतलब तो, तातिया ले आए, आप ले आए, हुम उनके पास, अता याती से बनाए, तातियाहुम यानी you bring to them यानी आप ले आए उनके पास, अता याती से बनाए ये ताती फेले मुज़ारे है ये, बी आयतिन कोई निशानी, ठीक है। जब अता याती के बाद हुर्फ़ जर बा आता है, हुर्फ़ जर बा आता है तो उसका मतलब क्या हो जाता है, कोई चीज लेकर आना, ठीक है। तो आप ले आए उनके पास कोई निशानी, वलऊ और अगर शाआ चाहता, फेले माजी है ये, शाआ, शाआ यशाऊ चाहता, अल्लाहु अल्लाह, ला जमाहुम जरूर जमा कर देता उन्हें, लामे ताकीद है ये वाला जो लाम है ये फोर्स डालने के लिए आया है ये वाला लाम, ठीक है। जमा उसने जमा किया, हम उन्हें जरूर जमा कर देता उन्हें, लामे ताकीद की वजह से हम इसके मायने माजी के मायने मसदर में कर रहे हैं, ठीक है, इस तरह हम मायने कर रहे हैं। अलल हुदा हिदायत पर, अला मतलब पर, खुदा हिदायत पर, फला तो नहीं, तकूनन्ना हरगिज भी हूँ आप, यहाँ पर भी देखिए फोर्स आ रहा है, नून के ऊपर जब शद आ जाता है फेले मुज़ारे में, नून के ऊपर अगर शद आ जाता है, तशदीद आ जाती है, तो उस सेंटेंस में क्या हो जाता है, फोर्स पैदा हो जाता है, और डबल फोर्स पैदा है यहाँ पर, लाम भी आ गया, नून के ऊपर शद भी आ गया। तो हम इसके मीनिंग क्या करेंगे, हरगिज भी नहीं होना आप, काना यकूनू कुन से फेले मुज़ारे है ये, हरगिज भी नहीं होना आप मिनल जाहिलीन नादानों में से। अब क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात हो रही है इसलिए यहाँ पर हरगिज भी हम इसके मायने जाहिल नहीं कर सकते, क्या करेंगे, नादान करेंगे, क्योंकि ये बात किसके बारे में हो रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कि हरगिज भी ना होना आप नादानों में से, ठीक है। तो इसके अंदर, इस Ayat के अंदर क्या बात बताई गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन्होंने जब वो काफिरों को, मुशरिकीन मक्का को, काफिरों को, मुनाफिकों को दावत दिया करते थे तो वो हर दर्जा उनको सताया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें पहुंचाना, आपकी नबूवत का इनकार करना, और तो और वो नए नए मुतालबे करते थे, यानी डिमांड्स करते थे किसकी, मोजज़ों की, कि हमें नए नए मोजज़े दिखाओ। जैसे कि कभी कहते कि सफ़ा और मरवा जो पहाड़ है उसको आप सोने का बना दीजिए, या कभी कहते कि मक्का के जो बागात हैं उसमें नहरें जारी हो जाएं। इस तरह से वो नए नए मुतालबे करते रहते थे, नए नए डिमांड्स उनकी होती रहती थी।
तो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे अगर आपने हमारे मनपसंद मोजज़े हमें दिखा दिए, जैसा हम चाहते हैं आपने वैसा कर दिया, तो हम ज़रूर ईमान ले आएंगे। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि नबी थे तो उनको कहीं ना कहीं लगता रहता था, क्योंकि नबी के अंदर तड़प होती है, जो एक नबी होते हैं, अंबिया कराम होते हैं, उनके अंदर तड़प होती है कि जितनी भी उम्मत के लोग हैं वो सब ईमान ले आए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे <clears throat> वो ये मन में ये चाहते थे कि अगर मैं इनके मुतालबे पूरे कर दूं, अल्लाह ताला से दुआ करके इनको मोजज़े दिखा दूं, तो हो सकता है ये सब ईमान लेकर आ जाएं। क्योंकि नबी क्या चाहते थे कि सब के सब ईमान लेकर आ जाएं, तो हो सकता है कि वो ईमान लेकर आ जाएं। तो इस पर अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि आप उनको कोई भी मोजज़े दिखा दीजिए, चाहे तो आप ज़मीन के अंदर बहुत बड़ी सुरंग बना लीजिए, या आप आसमान के ऊपर यानी आसमान पर सीढ़ी लगाकर चढ़ जाएं और उनको वहां से मोजज़े लाकर दिखाएं, तब भी ये लोग हरगिज़ भी ईमान लाने वाले नहीं हैं। फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अगर वो मोजज़ों से ईमान लेकर आते तो अल्लाह ताला खुद ही मोजज़े दिखा देते उनको। लेकिन जितने भी नबी थे उन सब से यही मुतालबा हुआ। आप मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ चुके हैं काफ़ी हद तक कि मूसा अलैहिस्सलाम से कितनी डिमांड्स की थी उन लोगों ने, नए नए मोजज़े मांग रहे थे, हर नबी से मोजज़ा मांगा गया। और ईसा अलैहिस्सलाम के पास तो बहुत सारे मोजज़े थे, फिर भी उनकी कौम ईमान नहीं लाई, बस बहुत चंद लोग ईमान लेकर आए। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि आपका काम क्या है, सिर्फ दावत देना। अगर अल्लाह चाहता तो सबको हिदायत पर जमा कर देता। आपका काम क्या है, आपका काम सिर्फ ये है कि आप लोगों को दावत दें और उनकी बात मानकर आप नादानों में से मत हों, क्योंकि वो जब भी आप मोजज़े दिखाएंगे तो मोजज़े देखने के बाद भी वो ईमान लेकर आने वाले नहीं हैं। तो फिर आगे देखें Ayat नंबर 36। इन्नमा बेशक, यस्तजीबू कबूल करते हैं, जवाब देते हैं। यस्तजीबू क्या है, ये फेले मुज़ारे है, रिस्पॉन्ड। इस्तजाबा यस्तजीबू इस्तजिब, ठीक है। तो बेशक, इन्नमा का मतलब भी बेशक होता है यानी ओनली, और अन्नमा का मतलब इन्ना और अन्ना, इन सब के मतलब बेशक होते हैं। बेशक यस्तजीबू जवाब देते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, अल्लज़ीना वो लोग जो यसमऊना सुनते हैं, यसमऊना लिसन सुनते हैं, those who listen यानी समीआ से बना है ये, समीआ उसने सुना, फेल माजी क्या है इसका, समीआ उसने सुना, और फेल मुज़ारे यसमऊ वो सुनता है या सुनेगा, और फेल अम्र इस्मा। तो ये क्या है यहाँ पर, फेल मुज़ारे, इसकी अलामत भी नजर आ रही है आपको, शुरू में या लग रहा है, आखिर में वाव नून, तो वो फेल मुज़ारे होता है। बेशक जवाब देते हैं यानी कबूल करते हैं, जवाब देते हैं वही जो यसमऊना सुनते हैं।
वल मौता और मुर्दे, यबअसूहुम उठाएगा उन्हें। बासा यबअसू से बना है ये क्या है? फेले मुज़ारे, भेजना, उठाना, ठीक है, दोनों मीनिंग आते हैं बासा में। फेले मुज़ारे है ये, उठाएगा उन्हें। अल्लाहू अल्लाह, कौन उठाएगा उन्हें? अल्लाह। सुम्मा फिर, इलैही उसी की तरफ, इला मतलब तरफ ही, उसी की तरफ, युरजऊन वो सब लौटाए जाएंगे। मजहूल है ये, या के ऊपर पेश आ रहा है और आखिर से पहले वाला वर्ड क्या है इसमें? जीम है और जीम के ऊपर ज़बर है। तो जब आखिर से पहले ज़बर होता है और शुरू में पेश होता है तो वो क्या होता है? मजहूल होता है, ठीक है। इरजा रजा यरजऊ युरजऊन वो सब लौटाए जाएंगे, ठीक है। रजा यरजिऊ इरजा, रा जीम ऐन इसके रूट लेटर्स हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए बता रहे हैं कि आप परेशान मत हो, ठीक है। आपकी बात का जवाब कौन देगा? जो लोग जिंदा हैं, जो लोग सुनते हैं, यानी जिनके दिल में तड़प होती है, हिदायत की तड़प होती है, सिर्फ वही लोग जवाब देते हैं। अब मान लें कि हम जो हैं दावत के लिए लोगों को बुलाते हैं कि आ जाइए Quran सीखिए, Quran पढ़िए। हम कितने सारे पैम्फलेट्स भी बांटते हैं, एडवर्टीजमेंट भी करते हैं उसका कि आप क्लासेस लीजिए, आइए, या हम लोगों को दावत देते हैं, बुलाते हैं अल्लाह ताला की तरफ। तो सिर्फ कौन लोग आते हैं? वही लोग आएंगे जो सुनेंगे, जिनके दिल में हिदायत की तड़प होगी, थोड़ी बहुत भी तड़प हो हिदायत की, जो एक कदम अपना बढ़ाएगा, बाकी कदम तो अल्लाह ताला उठवा देते हैं। जो एक कदम बढ़ाएगा वही हमारी जवाब पर लब्बैक कहेगा। तो वही यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसल्ली देते हुए कि आप परेशान मत होइए। जो लोग सुनते हैं ना, जिनके पास कान है, दिल है, तड़प है, वही लोग आपकी बात पर लब्बैक बोलेंगे और वही इस्लाम कबूल करेंगे। बाकी मुर्दा कोई सुनता है? मुर्दा तो नहीं सुनता। और जिसके पास ईमान नहीं है, <clears throat> जिसके पास Quran का इल्म ना हो और ईमान ना हो, वो लोग मुर्दा ही होते हैं। उनके अंदर वो एक तरह से वो मुर्दा हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि जो मुर्दे होते हैं उनको तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उठाएगा और सबको अल्लाह ताला की तरफ लौट कर जाना है, सबको अल्लाह ताला के पास जाकर जवाब देना है। तो हमारा काम क्या होना चाहिए? क्योंकि Quran हम सबके लिए है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि मैं तुम लोगों के लिए क्या छोड़कर जा रहा हूँ, अपने पीछे Quran छोड़कर जा रहा हूँ, हदीस छोड़कर जा रहा हूँ। एक और जगह आता है कि मैं Quran छोड़कर जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब, और एक अहले बैत छोड़कर जा रहा हूँ। तो देखें Quran जो है हमारे लिए हिदायत है, इसमें हर बात का जवाब है हमारे लिए। तो तब जब हम भी दावत देने निकलें, लोगों को समझाने निकलें, Quran की दावत देने निकलें, किसी की भी दावत, तो दिल में क्या रखें, तड़प रखें अपने दिल में कि अल्लाह ताला से दुआ करें, अपने दिल में तड़प रखें। और फिर हमारा काम क्या है, दावत देना। फिर हमारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है। अगर वो लोग नहीं आ रहे फिर उनकी अपनी जिम्मेदारी है, फिर अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे। क़यामत के दिन अल्लाह ताला उन सबको अपनी तरफ जमा करेंगे और पूछेंगे अल्लाह ताला मैंने तो तुम्हारे पास दाई भेजे, सबसे पहले तो Quran था तुम्हारे पास, उसके बाद रसूल भी भेजे, रसूल भेजे, दाई भेजे, और उसके बावजूद सारे जरिए मैंने तुमको अवेलेबल करके दिए, उसके बावजूद तुम सीखने से पीछे रह गए, उसके बावजूद तुम जो है मेरी हिदायत की तरफ नहीं आए। तो उन सब से अल्लाह ताला जवाब लेंगे, हर चीज़ का जवाब अल्लाह ताला उनसे मांगेंगे। तो इसलिए अल्लाह ताला तसल्ली दे रहे हैं कि परेशान नहीं हो, अगर किसी को दावत देने जाएं तो परेशान ना हो, बल्कि अल्लाह ताला से उम्मीद रखें, अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद रखें और तड़प रखें और फिर हम दावत दें। 37 देखें Ayat. वकालू, और वो सब कहते हैं, काला कालू फेल माजी, और वो सब कहते हैं, मायने इसमें हम फेल मुज़ारे में कर रहे हैं क्योंकि ये उन सब अल्लाह ताला उन सब की बात बता रहे हैं कि वो क्या उनकी बात क्या है उस वक्त, ठीक है। और वो कहते हैं लौला, क्यों नहीं, लौ क्वेश्चन के लिए भी आता है, क्यों के लिए, अगर के लिए, व्हाट के लिए, ला नहीं, क्यों नहीं, नुज़िला नाजिल की गई, अंज़ला युनज़िलु, ये नहीं, ये तीन हरफी माजी है, नज़्ज़ला चार हरफी, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, ठीक है। यहाँ पर जो है नज़्ज़ला, यहाँ पर देखें फेल माजी है और इसके ऊपर नून के ऊपर पेश है, और फेल माजी को सिर्फ हमें पेश देखना होता है, अगर फेल माजी में पेश है तो इसका मतलब वो मजहूल है। क्यों नहीं नाजिल की गई, यहाँ Quran के बारे में बात हो रही है, अल्लाह ताला की किताब Quran के बारे में। अलैहि उस पर, उन पर, आयतुन कोई निशानी, मिन रब्बिही उनके रब की तरफ से। कुल कह दीजिए, इन अल्लाह बेशक अल्लाह, कादिरुन कादिर है, यानी अल्लाह ताला कादिर है, एबल है, अला ऊपर, अन के, युनज़्ज़िलू वो नाजिल करें, वो नाजिल कर दें, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलू के वो नाजिल कर दें, फ़ेल मुज़ारे हैं, अन की वजह से इसके मायने हम क्या कर रहे हैं, मस्दर में कर रहे हैं कि नाजिल कर दे आयतन कोई निशानी, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सरहुम उनके अक्सर, यानी उनकी मेजॉरिटी, उनके अक्सर, ला यालमून नहीं इल्म रखते, अलीमा यालमून से नहीं वो सब इल्म रखते। ठीक है, तो यहाँ पर फिर से मोजज़ों की बात हो रही है उनकी कि वो सब क्या कहते हैं कि अल्लाह ताला हमारे ऊपर कोई निशानी क्यों नहीं नाजिल करता, यानी हमारे ऊपर कोई निशानी, कोई मोजज़े हमारे ऊपर क्यों नहीं नाजिल होते। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि उनसे कह दो कि अल्लाह ताला तो कुछ भी कर सकता है, अल्लाह ताला अगर चाहे तो उनके ऊपर किसी भी तरह के मोजज़े नाजिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला उनको कोई भी मोजज़े दिखा सकते हैं, अल्लाह ताला इस चीज़ पर कादिर हैं, अल्लाह ताला इस बात पर कुदरत रखते हैं, लेकिन उनके अक्सर नहीं इल्म रखते, यानी उनको पता ही नहीं है, वो कुछ भी नहीं जानते। अच्छा, जो हट धर्म लोग होते हैं ना, उनको कितना भी समझा लो, उनको कितनी भी दलीलें दे दो, जो बहस पर आ जाते हैं, हट धर्म हो जाते हैं, फिर वो मानते नहीं हैं, चाहे उनको मोजज़े दिखा दिए जाएं, चाहे उनको अल्लाह ताला की किताब में से कुछ भी उनको समझा दिया जाए, तो वो मानते ही नहीं हैं। और जिसको मानना होता है ना, फिर वो मोजज़े नहीं मांगता, फिर उसको नहीं चाहिए होते मोजज़े, फिर उनको कौन से मोजज़े काफ़ी हैं, अल्लाह ताला की निशानियां काफ़ी हैं उनके लिए। कौन सी निशानी? जो कायनात में फैली हुई है निशानी। एक Ayat कौन कौन सी होती है? एक Ayat होती है Quran की आयतें, वो भी निशानी है। और एक Ayat होती है यूनिवर्स की, पूरे यूनिवर्स में, पूरी दुनिया में जो फैली हुई है, चारों तरफ जो फैली हुई है, वो निशानियां। तो जिनको मानना होता है ना, वो हर चीज़ को देखकर ईमान लेकर आ जाते हैं और हर चीज़ पर गौर करते हैं। उनका ईमान, ईमान वालों का ईमान मजबूत होता जाता है। अब मिसाल के तौर पर हम जा रहे हैं, हम कहीं घूमने जा रहे हैं, हम अगर पहाड़ों को देखें या छोटी से छोटी चीज़ को देखें और उस पर हम गौर और फिक्र करें, गौर और फिक्र करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह बोलें, अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करें, अल्लाह ताला की तारीफ़ करें, सुभान अल्लाह बोलें, तो वही चीज़ हमारे लिए इबादत बन जाएगी और हमारे ईमान में बढ़ोतरी होती चली जाएगी, हमारा ईमान बढ़ता चला जाएगा, मजबूत होते जाएंगे हम। तो यही सब निशानियाँ काफ़ी होती हैं, क्योंकि ईमान वाले जो होते हैं वो एक मच्छर की मिसाल से भी उनका ईमान बढ़ जाता है। पीछे आया ना Quran में गुजर चुका कि वो एक जो ईमान वाले होते हैं, एक मच्छर भी अगर उनके सामने आता है तो उसमें भी वो गौर और फिक्र करते हैं और उसको देखकर वो हैरान हो जाते हैं और उसी से उनका ईमान बढ़ जाता है। लेकिन जिसको नहीं मानना होता उनको तो कुछ भी दिखा दिया जाए, पहाड़ में से चाहे ऊँटनी निकल कर आ जाए, जैसे कि कौम सालेह ने डिमांड की थी कि हमें तो ऊँटनी दिखाओ, 10 महीने की प्रेग्नेंट ऊँटनी होनी चाहिए और वो हमारे सामने निकले पहाड़ में से और बच्चा जने, और उनको उनकी डिमांड पूरी की गई, लेकिन उन्होंने फिर भी ईमान नहीं लेकर आए। तो जिसको नहीं मानना होता उनको कुछ भी दिखा दिया जाए वो नहीं मानते। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला तो कुछ भी कर सकते हैं, अल्लाह ताला तो हर चीज़ पर कादिर है, लेकिन उनको इल्म नहीं है, उन्हें नहीं पता कुछ भी, वो नहीं जानते।
वमा, Ayat नंबर 38 देखिए, वमा और नहीं है, यहाँ पर माँ जो है वो नेगेटिव में है, ठीक है, और नहीं है। मिन दाबतिन कोई जानदार, दाबतिन, दाबा किसको कहते हैं? जमीन पे चलने वाले को, जानदार को। दबीब से बनाइए, दबीब होता है रेंगना, तो ये दबीब से बना है। और दबीब का जो दबीब के लफ्जी मायना होते हैं वो क्या होता है? रेंगना। लेकिन इसके अंदर परिंदे, जानवर, सब चीजें इसके अंदर शामिल हो जाती हैं। तो और नहीं है कोई जानदार फिल अर्दी जमीन में, वला और ना ही ताइरिन कोई परिंदा, ताइर परिंदा, यतीरू जो उड़ता है, यतीरू उड़ना, तारा यतीरू से बना है ये, फेले मुजारे है ये, तारा यतीरू फेले मुजारे, और फेले अम्र इसका तिर, और इसके रूट मीनिंग्स हैं, रूट लेटर्स हैं ता या रा। और नहीं है कोई परिंदा जो उड़ता है, बी जनाहैही अपने दोनों परों पर, जनाहई डुअल वाला सेगा है ये, यानी अपने दोनों परों पर, विंग्स के लिए आता है। जनाहा से बनाइए, जनाह से, जीम नून हा, जनाहई ही दो पर, दो परों के लिए आता है, विंग्स, अपने दोनों परों पर, इल्ला मगर या सिवाय, उममुन ग्रोह हैं, उममुन किसको कहते हैं? उम्मत, ग्रोह, ग्रुप्स। अमसालुहुम तुम्हारी ही तरह, अमसाल किसको कहते हैं? मिस्ल को, मिस्ल मतलब एग्जाम्पल, यानी तुम्हारी तरह, लाइक, लाइक you, यानी उममुन कम्युनिटीज, ठीक है ना, ग्रोह, ग्रुप्स, मगर ग्रोह हैं, अमसालुकुम तुम्हारी तरह, माँ नहीं, फर्रतना कमी की हमने, फर्रतना हमने कमी की, फेले माजी है ये, और ये फर्रता से बना है, इसके रूट लेटर्स हैं फा र तो, फर्रता युफर्रितु फर्रित, तो ये फेले माजी है। नहीं हमने कमी की, फर्रता होता है कमी करना, कोताही करना, ठीक है। नहीं कमी की हमने, फिल किताबी किताब में, मिन शईइन किसी चीज की, शई कहते चीज को, किसी चीज की, सुम्मा फिर, इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ, यूशरून वो सब इकट्ठे किए जाएंगे। यानी अब यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं, वो सब मोजज़े मांग रहे हैं ना कि हमें मोजज़े दिखाओ, हमारी डिमांड्स पूरी करो, हमें तरह तरह के वो मुतालबे कर रहे हैं कि हमें ये भी देखना है, वो भी देखना है, हर चीज़ मांग रहे हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर हम ज़मीन पर गौर करें कितने जानदार हैं, कितनी ज़्यादा मखलूक हैं, रिवायतों में आता है 10 लाख से ज़्यादा मखलूक़ात हैं, कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, और जानदार हैं, इतने जानदार हैं ज़मीन में कि हमें तो बिल्कुल भी नहीं पता कि कौन कौन से, जो अगर आप डिस्कवरी देखेंगे, नेशनल ज्योग्राफी देखेंगे, खोल कर डिस्कवरी खोल कर देखेंगे तो उसमें ऐसी ऐसी मखलूक, या आप गूगल सर्च करें, ऐसी ऐसी मखलूक आती है कि हम हैरान हो जाते हैं उनको देख कर ही कि वो क्या है। हम उनको, हमने देखा नहीं होता और उनको देखकर हैरान हो जाते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या क्या बना रखा है, अल्लाह ताला ने कितने जानदार बना रखे हैं। अगर हम गौर करें तो उन सबको खिलाता पिलाता कौन है? उन सबको अल्लाह ताला खिलाते पिलाते हैं, हमें तो पता ही नहीं, हमारे तो इल्म में ही नहीं है। तो मोजज़े अगर जिसको देखनी हो ना अल्लाह ताला की निशानी, तो यही सब जो दुनिया में फैली हुई निशानी है ना, यही सब काफ़ी है। वो उन्हीं से हैरान हो जाएगा इंसान कि कैसे कैसे जानदार अल्लाह ताला ने, कैसे कैसे परिंदे अल्लाह ताला ने जो है वो पैदा किए हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, नहीं है कोई जानदार ज़मीन में, तो नहीं है कोई जानदार ज़मीन में और ना ही कोई परिंदा जो उड़ता है अपने दोनों परों पर। ये सब तुम्हारी ही जैसी मखलूक हैं, यानी हम एक मखलूक है ना, अल्लाह ताला की क्रिएशन है। तो इसी तरह बहुत सारी क्रिएशन है अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला ने बहुत कुछ बना रखा है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम जैसे ही हमने बनाया है और हमने किसी चीज़ में कमी नहीं की, सबको हम रिस्क देते हैं, सबको हम खिलाते हैं पिलाते हैं, सबको हम जो है सबकी जिम्मेदारी हमने ले रखी है, सबको शेल्टर भी देते हैं अल्लाह ताला। हमने किसी चीज़ में कोई भी कमी नहीं की, कोई भी किताब, यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ का हिसाब ले रखा है। अल्लाह ताला की किताब में हर चीज़, यानी लोहे महफूज में हर चीज़ लिखी हुई है। फिर अपने रब की तरफ युहशरून, वो सब इकट्ठे किए जाएंगे। यानी अब देखें क़यामत आएगी, ये तो सबको पता है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, हर मुसलमान इस पर ईमान रखता है कि क़यामत आनी आनी है। और कुछ हिंदूज भी ये मानते हैं कि दुनिया जो है वो फना होगी और क़यामत आएगी, ठीक है, ये हर कोई मानता है। तो हर चीज़ का हिसाब लिया जाएगा, हर चीज़ का हिसाब किताब होगा। यानी ये जो जानवर हैं, और जानवरों का भी, यानी अल्लाह ताला जानवरों को भी ज़िंदा करेंगे और उनका भी हिसाब किताब लेंगे। जैसे कि हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जिस मुकदमे का सबसे पहले फ़ैसला किया जाएगा वो दो बकरियों का होगा, उनमें से एक सींग वाली होगी और दूसरी बग़ैर सींग की होगी। इसी तरह एक दूसरी रिवायत में आता है कि हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि क़यामत के दिन तमाम जानवर दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे और अल्लाह का इंसाफ इस हद तक होगा कि अगर किसी सींग वाले जानवर ने बेसींग वाले जानवर को दुनिया में मारा था तो आज उसका बदला लिया जाएगा। इसी तरह दूसरे जानवरों के साथ भी यही किया जाएगा, यानी सबके साथ इंसाफ होगा। और फिर जानवरों को अल्लाह ताला क्या करेंगे, दोबारा मिट्टी बना देंगे, यानी उनका हिसाब किताब होगा, वो आपस में एक दूसरे का बदला लेंगे और उनको दोबारा खाक बना दिया जाएगा, मिट्टी बना दिया जाएगा। उसी को देखकर काफिर कहेंगे कि काश हम भी मिट्टी हो जाते, उन्हीं को देखकर लोग कहेंगे काश हम भी मिट्टी हो जाते, हमारा हिसाब किताब हो जाए और हम मिट्टी हो जाए। लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि क़यामत जो है वो किसके लिए आई है? इंसान और जिन के लिए, इंस और जिन के लिए। उनका हिसाब किताब होगा और उसके अकॉर्डिंग उनको जन्नत या दोज़ख दी जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला जानवरों को क्यों जिंदा करेंगे? यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला जानवरों को क्यों जिंदा करेंगे, वाई, क्यों उनको उठाएंगे? क्योंकि अल्लाह ताला की सिफत में क्या है? आदिल। अल्लाह ताला इंसाफ करने वाले हैं। अल्लाह ताला की ये जो सिफत है इंसाफ वाली, वो उस वजह से अल्लाह ताला उठाएंगे सबको और सबके साथ इंसाफ होगा, अदल होगा, सबका बदला लिया जाएगा, जालिम लोगों को उनका बदला दिया जाएगा, मजलूम का बदला लिया जाएगा। इसलिए अल्लाह ताला उनको भी उठाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला की सिफत ही आदिल वाली है, हर किसी का इंसाफ होगा। लेकिन सब बाकी सब जानवर परिंदे वगैरह जो हैं वो मिट्टी बन जाएंगे और बाकी लोग जो हैं वो जन्नत या दोज़ख उनको दी जाएगी। तो वही अल्लाह ताला कह रहे हैं गौर करो कितने दुनिया में कितनी मखलूक हैं, उन दो जानदार हैं, ज़मीन पर देखो, ज़मीन में सब आ जाता है, ज़मीन में पानी, पानी में देखो, और ऊपर ऊपर अपना सर उठाकर देखो, अपने आंखें खोल कर देखो कितने कितने परिंदे हैं। अगर आप गौर करेंगे कि चिड़िया है, तरह तरह की चिड़ियाएँ होती हैं और इतनी खूबसूरत खूबसूरत होती हैं, छोटी छोटी सी होती हैं, उनको देखकर ही हैरत होती है कि अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत मखलूक भी बना रखी है, कितनी प्यारी प्यारी अल्लाह ताला ने मखलूक बना रखी है। उन्हीं से ईमान बढ़ जाता है, उन्हीं पर गौर करें और सुभान अल्लाह कहें, अपनी नज़रों को वसी करें। अब जो है आप अपना माइंड खोलें, और क्योंकि आप सब Quran पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपका जो है 7वां पारा चल रहा है, और 7वें पारे तक तो हमारी जो नज़रें होती हैं वो वसी होती चली जाती हैं, बसीरत वाली नज़रें होती चली जाती हैं। तो अपनी नज़रें जो हैं बसीरत वाली करें, अपना दिमाग, अपनी आंखें खोलकर और अपना दिमाग खोलकर चारों तरफ गौर और फिक्र करें। अल्लाह ताला की हर क्रिएशन पर, अल्लाह ताला की हर क्रिएशन पर गौर और फिक्र करें और अल्लाह ताला की तस्बीह करें। फिर देखें कि वो भी आपकी इबादत में शामिल हो जाएगा इंशाअल्लाह, उसका भी सवाब मिलेगा। क्योंकि अल्लाह ताला Quran में कहते हैं अक्ल वाले ही इन सब चीज़ों पर गौर और फिक्र करते हैं। तो अल्लाह ताला की नज़रों में अक्ल वाला कौन है? जो हर जगह गौर और फिक्र करे। फिर देखें Ayat 39, वल्लज़ीना, और वो लोग जिन्होंने कज़्ज़बू झुटलाया, झूठ बोला, झुटलाया, झूठ बोलना भी इसी में आ जाता है, झुटलाना भी इसी में आ जाता है। तो जिन लोगों ने झुटलाया, बी आयातिना, हमारी आयतों को, सुम्मुन बहरे हैं, सुम्मुन बहरे हैं, व बुकमुन गूंगे हैं, फी जुलुमाती अंधेरों में, जुलुमात अंधेरों में है, डार्कनेस में है, अंधेरे में है। ज़ा लाम मीम इसके रूट लेटर्स हैं।
मई यशाऊ, मन, मन मतलब जो, यशा चाहता है, यानी जो जिसको चाहता है, शाआ यशाऊ से बना है ये, शाआ यशाऊ, जो चाहता है अल्लाह, यानी जिसे चाहता है अल्लाह। युदलिलहु, अच्छा यहाँ पर यशा यशाऊ था, अब ये यशा हो गया क्योंकि मन की वजह से, मन की वजह से ये इसका जो है ये जज़म हो गया। आगे देखें युदलिल है, युदलिल में दल्ला यदिल्लू होता है ना, तो अदल्ला युदिल्लू होता है, तो अदल्ला युदिल्लू से बना है ये, और लाम आखिर के लाम के ऊपर भी जज़म आ रहा है, वो भी किसकी वजह से आ रहा है, मन की वजह से आ रहा है। तो जिसको चाहता है अल्लाह, युदलिलहु भटका देता है उसे, गुमराह कर देता है उसे, भटका देता है उसे। तो ये किससे बना है, अदल्ला से बना है, चार हरफी माजी, अदल्ला युदिल्लू अदलिल, ये फेले मुज़ारे है। जिसको चाहता है अल्लाह भटका देता है उसे, वमन और जिसे यशाऊ वो चाहता है, यजअलहु बना देता है उसे, कर देता है उसे, बना देता है उसे। जअला यजअलू से बना है ये, यजअल, इसमें भी जज़म आ रहा है, देखें यजअल हो गया, किसकी वजह से आ रहा है जज़म, मन की वजह से आ रहा है। इसी तरह यशा में भी आखिर में जज़म आ रहा है मन की वजह से। अच्छा इससे पहले जो यशा ई आया है ना, वो ई जो आया है आगे मिलाने के लिए आया है। तो जिसे चाहता है अल्लाह यजअलू बना देता है उसे, अला सिरातिम मुस्तकीम सीधे रास्ते की तरफ कर देता है उसे, सीधे रास्ते की तरफ या सीधे रास्ते पर। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, जिसने झूठ बोला, जिसने झुटला दिया, किसको झुटला दिया, अल्लाह ताला की आयतों को झुटला दिया, अल्लाह ताला पर, अल्लाह ताला की निशानियों को देखकर उसने गौर और फिक्र नहीं करा, उसने जो है इन सब चीज़ों को झुटला दिया। तो वो लोग कैसे हैं अल्लाह ताला की नज़रों में, वो बहरे हैं, वो लोग गूंगे हैं, वो बहरे हैं, गूंगे हैं, यानी डीफ एंड डम्प, ठीक है, जो अल्लाह ताला की निशानियों पर गौर और फिक्र नहीं करते और जो झुटला देते हैं, यानी Quran हिदायत आई उनके पास और उसको झुटला दिया, उसको माना ही नहीं, और वो अंधेरों में है, यानी अब वो अंधेरे से निकलने वाले नहीं हैं। जिसको Quran पढ़कर भी हिदायत नहीं मिल सकती ना, तो फिर क्या है, वो अंधेरों में है। और जिसको चाहे अल्लाह उसको भटका दे, और जिसे चाहे अल्लाह उसे सीधे रास्ते पर बना दे, सीधे रास्ते पर कर दे, उसे हिदायत दे दे। अब यहाँ पर ये नहीं है कि अल्लाह ताला की पूरी 100% अल्लाह ताला की मर्ज़ी है और मैं ये सोचूं कि मैं तो अगर मुझे नमाज़ पढ़नी होगी पांचों वक्त की तो अल्लाह चाहेगा तो मुझे हिदायत देगा, क्योंकि Quran में लिखा है अल्लाह जिसे चाहे हिदायत दे, जिसे चाहे भटका दे, तो अल्लाह चाहेगा तो मुझे हिदायत मिलेगी। ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारे पास Quran भेजा, Quran भेजने के बाद अल्लाह ताला ने हमारे Quran भेजे, रसूल भेजे, दाई भेजे और मर्जी हमारे ऊपर छोड़ दी। अल्लाह ताला ने हमें रास्ते बता दिए, एक मैनुअल दे दिया और रास्ते बता दिए कि ये सीधा रास्ता है जो कि जन्नत की तरफ जा रहा है, ये उल्टा रास्ता है जो कि जहन्नम की तरफ जा रहा है। अब हमारी मर्जी पर अल्लाह ताला ने छोड़ दिया कि तुम जो रास्ता तुम अपनाओगे उसी की तरफ तुम्हें जाना है, ठीक है। अब जिसके अंदर तड़प होती है ना, ज़रा भी तड़प होती है, अल्लाह ताला उसको हिदायत दे देते हैं। जो कोशिश करता है हिदायत की उसको हिदायत मिल जाती है, लेकिन एक कदम उठाना होता है, बाकी कदम अल्लाह ताला उठवाते हैं, एक कदम हमें उठवाना होता है। उसके बाद फिर अल्लाह ताला के, यानी अल्लाह ताला उसके बाद कहते हैं कि जिसको चाहे अल्लाह ताला भटका दें और जिसको चाहे अल्लाह ताला सीधे रास्ते पर ले आए। मर्जी हमारे ऊपर ही छोड़ रखी है अल्लाह ताला ने, ठीक है। हम अगर एक कदम बढ़ाएंगे तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेंगे, अगर हम पीछे हो गए तो अल्लाह ताला हमें और भटका देंगे, अल्लाह ताला हमें और पीछे कर देंगे। इसलिए Quran पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला ये Quran हमारी सही समझ में आए, जो चीज़ हमारी समझ में नहीं आ रही है उसे सही समझा दे अल्लाह ताला, और जो गलत समझ में आ रही है उसको भी अल्लाह ताला दुरुस्त कर दे और हमें सीधे रास्ते पर अल्लाह ताला लेकर चले, ठीक है। तो <clears throat> फिर आगे देखिए, कुल कह दीजिए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला कह रहे हैं कह दीजिए, अराअइतुम, अराअइतकुम, क्या गौर किया है तुमने, क्या देखा है तुमने। आ मतलब क्या, क्वेश्चन के लिए आया है, क्या, have you seen, गौर किया है। रा आ से बना है ये, रा आ यरा, ठीक है। तो रा अरा आईता, रा आईता फेले माजी है ये, रा आईता फेले माजी, तूने देखा, तूने गौर किया, क्या आपने क्या गौर किया तुमने, कुम मतलब तुमने, इन अगर, अता कुम आ जाए तुम्हारे पास, अता याती आना, ठीक है, अगर आ जाए तुम्हारे पास, अता जो है फेले माजी है, इनकी वजह से मायने किस में कर रहे हैं हम, मसदर में। अजाबु अजाब, अल्लाह ही अल्लाह का, अजाबुल्लाही अल्लाह का अजाब, औ या, आतत कुम आ जाए तुम्हारे पास, आतत फेले माजी है और फीमेल वाला सेगा है ये, आ जाए तुम्हारे पास साअतु क़यामत घड़ी, ये जो सात है ना क़यामत, ये फीमेल शुमार होती है अरबी में, इसको फीमेल मुअन्नस होता है ये, इसलिए इसकी वजह से जो है आतत फीमेल का सेगा लाया गया है, ठीक है। या आ जाए तुम्हारे पास क़यामत, आ गैरुल्लाही, आ मतलब क्या, गैर अल्लाही अल्लाह के अलावा, यानी क्या गैरुल्लाह को, यानी अल्लाह के अलावा, तदऊना तुम सब पुकारोगे, यानी गैरुल्लाह को तुम पुकारोगे। तदऊना फेले मुज़ारे है ये, you call यानी दा आ यदऊ उदऊ, दाल ऐन वाओ इसके रूट लेटर्स हैं।
इन अगर, कुन तुम हो तुम, कुन तुम सच्चे, अगर हो तुम सच्चे। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या तुम सब ने गौर किया है, गौर और फिक्र की है कि अगर तुम्हारे पास अल्लाह ताला का अजाब आ जाए, यानी अगर तुम्हारे पास अल्लाह ताला का अजाब आ जाए या आ जाए तुम्हारे पास क़यामत, यानी क़यामत आ जाए या अजाब आ जाए, तो क्या तुम अल्लाह ताला के अलावा किसी और को पुकारोगे? बताओ। यानी अगर तुम सच्चे हो तो इस बात का जवाब दो, क्या तुम अल्लाह ताला के अलावा किसी और को पुकारोगे? तो अहले अरब का ना, ये अहले अरब क्या करते थे कि जब उनके ऊपर कोई मुसीबत आती थी ना, कोई बहुत बड़ी मुसीबत आती थी, तो वो अपने सारे बुतों को भूल जाते थे। जितने भी उनके बुत होते थे उन सबको वो भूल जाया करते थे और अल्लाह ताला को याद करते थे। ठीक है, यानी अल्लाह ताला को वो याद करते थे, बाकी सबको वो भूल जाते थे। अगर कि जैसे मान लें कि अगर कश्ती में वो सवार हुए, कश्ती में सवार हुए और वहाँ पर ज़लज़ला आना शुरू हो गया, लहरें आना शुरू हो गई, कश्ती ने जो है बोट ने उनकी मौजें खाना शुरू कर दी। अब उनको क्या लगता था, जब वो बीचों बीच पहुंच जाते थे तो अब वो अपने गैरुल्लाह को पुकारते थे, यानी लात, मनात, उज़्ज़ा, जितने भी उनके बुत थे उन सबको वो पुकारते थे। लेकिन जब बात नहीं बनती थी, वो बचते नहीं थे उससे, तो वो क्या करते थे, अल्लाह ताला को, एक अल्लाह को पुकारना शुरू कर देते थे, क्योंकि अल्लाह ताला का तसव्वुर तो था ना, एक अल्लाह को तो मानते भी थे लेकिन साथ में शिर्क भी करते थे। फिर वो उनसे निजात पा जाते थे, यानी उस प्रॉब्लम से बाहर आ जाते थे। ये भी काम वो करते थे। तो ये देखिए लास्ट है 41, इसी से रिलेटेड, बल्कि ईयाहू, यानी अल्लाह ताला ही पहले अल्लाह ताला उनसे सवाल कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला का जो अंदाज है ना वो क्वेश्चन वाला है। जैसे हम यहाँ पर, जैसे हम बच्चों से कहते हैं ना कि क्या आप ऐसा करोगे, जब बच्चों को समझाते हैं हम, समझाने के लिए जब बच्चा बदतमीजी करे तो हम कहते हैं ना कि क्या तुम ऐसा करोगे, क्या ऐसा करोगे, और फिर उसी बात का जवाब दे देते हैं हम समझाते हुए। वही अंदाज अल्लाह ताला का है कि बल्कि ईयाहू, सिर्फ उसी को, ईया मतलब सिर्फ उसी को, या ही, बल्कि सिर्फ उसी को, तदऊना तुम सब पुकारोगे, फिल मुज़ारे दाआ यदऊ से, तुम उसी को पुकारोगे। व यक्शिफु, फिर वो दूर कर देगा, फा मतलब तो, यक्शिफु वो शिफा दे देगा, दूर कर देगा, यक्शिफु शिफा, इसी से है शिफा, यानी एंड he would remove, ये किससे बना है, कशाफा यक्शिफु इक्शिफ, वो दूर कर देगा यानी शिफा दे देगा, दूर कर देगा, माँ जो, तदऊना तुम पुकारोगे, इलैही उसी की तरफ, इन शाआ अगर वो चाहेगा, शाआ यशाऊ से अगर वो चाहे, व तनसौना और तुम सब भूल जाओगे, तनसौना, तनसौना होता है भूलने के लिए, you will forget, नसिया, नून सीन या इसके रूट लेटर्स हैं, नसिया, यंसा, इंसा, ठीक है। और तो तुम सब भूल जाओगे माँ जिन्हें यानी जो तुशरिकून तुम सब शरीक ठहराते हो, जिन्हें तुम यानी तुम जिनके साथ शिरक करते हो, शरीक ठहराते हो। तुशरिकून शिरक करना, अशरका से बना है ये, अशरका युशरिकु अशरिक, शीन रा काफ इसके रूट लेटर्स हैं। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, पहले अल्लाह ताला ने उनसे पूछा अगर कोई मुसीबत आ जाए तुम्हारे ऊपर, अगर कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाए तुम्हारे ऊपर तो तुम क्या करोगे, कि या क़यामत आ जाए तुम्हारे ऊपर तो तुम अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारोगे? अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं, बल्कि तुम क्या करोगे, बल्कि तुम सिर्फ अल्लाह को पुकारोगे, बाकी सबको तो तुम भूल जाओगे, जिन्हें तुम शरीक ठहराते हो उन सबको तुम भूल जाओगे। और अहले अरब ऐसा ही करते थे। एक वाक्य आता है इसके बारे में बुखारी शरीफ का, अबू जहल का लड़का जो था इकरीमा, इस्लाम का सख्त दुश्मन था। अबू जहल का लड़का इकरीमा इस्लाम का सख्त दुश्मन था। वो फतेह मक्का तक इस्लाम का मुखालिफ रहा, यानी इस्लाम के अगेंस्ट रहा वो। फतेह मक्का के दिन भी उसने तीर मारकर एक मुसलमान को हलाक कर दिया, यानी ख़त्म कर दिया। तो फतेह मक्का के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन लोगों के बारे में हुक्म दिया था कि जहां उन्हें पाया जाए वहां उन्हें कत्ल कर दिया जाए, तो उसमें एक इकरीमा भी शामिल था। यानी जिन जिन लोगों का नाम दिया था कि उनको जहां देखो वहीं मार दो, कत्ल कर दो, तो उसमें से एक इकरीमा भी था, अबू जहल का लड़का। लेकिन इत्तेफाक से वो भाग निकला और भाग निकलने में कामयाब हो गया और जद्दा की तरफ समुद्र के, और वो जद्दा की तरफ भाग निकला, वहां समुद्र का रास्ता लिया, यानी समुद्र के रास्ते की तरफ से वो भागा। जैसे ही और कश्ती में बैठा, और कश्ती में बैठा जब, तो जैसे ही कश्ती समुद्र के बीचों बीच पहुंची तो क्या हुआ, शदीद तूफान आ गया। उस वक्त लोगों ने अपने माबूदों को पुकारना शुरू करा। जब उन्होंने ये देखा कि बात नहीं बनी, यानी माबूदों को पुकारने का कोई फायदा नहीं हुआ, बात नहीं बनी, फिर एक अल्लाह को पुकारने लगे। फिर इकरीमा ने यह सब देखा, कहने लगा अगर अल्लाह को पुकारना है तो वो अल्लाह का बंदा जो कई सालों से अल्लाह ताला की तरफ बुला रहा है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे थे कि जो अल्लाह का बंदा जो कई सालों से अल्लाह ताला की तरफ बुला रहा है, मैं उसी की बात क्यों ना मान लूं, उसी की बात क्यों ना मान ली जाए। इस पर उसने अपने अंदर अहद किया, यानी ये पक्का अहद किया कि अगर मैं यहाँ से जिंदा निकला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचकर इस्लाम कबूल कर लूंगा। बहरहाल उसने ईमान की तलब की तो उसको अमान मिला भी, कि जिसको जिसको अमान की तलब आ जाती है ना उसको अमान मिलता भी है। तो उसने उसकी तलब की, उसको अमान मिली और ये मुसलमान हो गए। फिर सारी जिंदगी ईमान की खातिर जिहाद करते हुए गुजारे। तो फिर उन्होंने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि पिछले गुनाहों का कफ़ारा क्या होगा। उन्होंने पूछा कि जितने मैंने गुनाह कर चुके हैं उनका कफ़ारा क्या होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोम की सरहदों की तरफ इशारा किया और रोम की तरफ वो निकल गए, यानी इस्लाम फैलाने के लिए वो निकल गए।
तो अब फिर वो पूरी ज़िंदगी इस्लाम पर ही रहे। तो यही होता है कि जिसको अल्लाह ताला चाहे हिदायत दे दे। अब वो क्योंकि वहाँ पर अहले अरब का रिवाज था कि वो बाकी सब भूल जाते थे, जब वो मुसीबत आती थी सिर्फ एक अल्लाह को याद करते थे। तो वही बात अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम तो सिर्फ अल्लाह को ही याद करोगे जब मुसीबत आएगी, बाकी सब जिनको तुम शिर्क करते हो उन सबको भूल जाओगे। ठीक है।